कि हैलो दूस्तों कुके हिंक्स में अपका फिर से स्वागत है आज हम आपके सांथ सेयर करने वाले हैं चाना पनेरगी सब्जी जो काफी टेश्टी बनी हुई है आप यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर पनीर हम ले लिए हैं कट करके आप हमारे चाइनल पर जाके देख सक आता हैं। ऐसे विद्दे थ beautiful अपलोट कर दिया हैं तो यहां पर हम पनीर को फ्राइ कर लेंगे पाले तो यहां पर आप पसंद करतेया अफराइ किया हूा पनीर तो फ्राइ कर लेने तो अब अच्छा ही बना सकते हैं हमें फ्राइ किया हूब अर्का नमक छरंगता आदे तो हम यहां पे पनीर को अच्छा से फ्राइ कर लेते हैं अब जब भी पनीर को फ्राइ करें तो उस पे थोड़ा सा हलका नमक छिरग दे ताकि अंदर तक इसमें नमक चला जाए तो यहां पे हम अच्छा से पनीर को फ्राइ कर लिए हैं और अब हम चलेंगे गैस के तरफ हमा एक बरी इलाइची और यहां पे दो सुखी लाल मिर्च और यहां पे हम एड़ करेंगे एक चमच जीरा है इन सारे मसाले को हम कुछ के लिए भुनेंगे ताकि इसका कलर से इसका जो फलेवर प्लेवर है तो प्लेवर भुदक हो go करीब करेंगे 5 लिए हैं क्योंकि हम यहां पे 250 ग्रम चने लिए हैं तो प्यास अम चार -पांस प्याज करेंगे यहां पियाज यानि जितना हमारा चन रहेंगा उतना ही हम प्याज अट करेंगे तो यहां पे अच्छे से हम एक मिन्ट भुनने के बाद प्याज को इसमें हम चन विंगोया हुआ चन है कि इसमें हम अड्ट कर देंगे तो यहां पर साथ ही आइट करेंगे हल्दी पावडर और नमक इन्हें हम मिक्स करेंगे और कुकर का जो है और धकन लगा कर इसमें एक दू सिटी आने देंगे थूरा समया पर पानी आइट कर दिये हैं ताकि यह चिपके नहीं तली में तो यहां पर दू तीन सिटी लग रहे हैं तब तक हम आपको मसाले दिखा देते हैं यहां पे हम एक चमच काली मिर्च, एक चमच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चमच धनिया पाउडर, एक चमच कास्मेरी लाल मिर्च पाउडर, आधे चमच गरम मसाले, बस हम इसमें यही मसाले एड़ करने वाले हैं, जाता मसाला नहीं तो यहां पे कुकर में सीटी लग गई है, यहां पे सारे प्रेशा निकलने के बाद आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे से चने भी सॉप्ट हो गए हैं, प्याच भी गल गए हैं, तो अब हम इसमें सबसे पहले अद्रक लासुन का पेस्ट करिब दो चमच एड़ करेंगे, और हम इसे वापस गैस पे चढ़ाएंगे, तो इसे हम एक से देर मियत भूलेंगे, ताकि अद्रक और लासुन का जो इसमेल आती है, वो सबची में नहीं आए, तो इसलिए आप मसाले अड़ करने से पहले, एक से देर मियत पहले आप अद्रक लासुन का पेस्ट डाल के उ और टमाटर सांती दोनों भून जाएंगे, तो यहां पे करीब आप एक से देर मियत हो चुके हैं, अब हम इसमें मसाले जो भी हम आपको दिखाए हैं, वो आइड करेंगे, सांती दो तीन चमा चम पानी इसमें आइड करेंगे, और अच्छे से मिक्स करेंगे, यहां पे मस मसाले को भुनना भूनना बहुत जुरूरी है, तो आप गैस का फ्लेम है, वो मेंडियम कर दे, दो को पांच्छांब आप 7 á8 मिनाट भूले, तो यहां पे हम बीच बीच में मसाले को चलाते हुए 7-8 मिनाट भून लिए हैं, तो इन legend एक से पहचान सकते हैं, मसाले कितने तेल और मसाले बिल्कुल अलग है तो इन्हें हम बहुत अच्छे से साथ से आठ मिनात भूने हैं अब हम इसमें सबसे ज़रुरी जो बात है इसमें हम गरम पानी आड़ करेंगे कई लोग सब्जी हर तरीके से मसाले भी अच्छे से भूनते हैं लेकिन ठंडा पानी डाल देत चावल के साथ खाना चाहते हैं या फीर फिर फरात्य के साथ उसके अनुसाना पानी इसमें एड कर दे और यहां पे आप जो आप साथ चीज कहाओी है उस से अप डाल दे और अच्छे से मिस्क कर और थाँश ते नहीं लगाए वस्पर सब्रीषा ुबाले गैस का फिलेम करें उसके बाद हम यह पर हम हम करेंगे झाल तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर हम अच्छे से मिक्स किये हैं और गैस का फ्रेम बिल्कुल हम यहां पर लो कर दिये हैं चार से पांच मियद के बाद हम आपको दिखा रहे हैं यह दिखिए जो सब्जी है वो कितना बढ़िया बनकर तयार है अब आप इसे अपने मन पसंद फ्राथे लाओ जो भी आपको कितना यह टेश्टी बनी है एकीन कर यह बहुत यह टेश्टी लगती है आप बजूर चने के साथ पनीर को आड़ करके बनाएगा सब्जी और आप हमें कमेंट में जरूर बताईएगा क्यों कैसा बना अगर वीडियो पसंद आती है दोस्तों तो प्लीज लाइक बटन दब आपके मोबाल पर सबसे पहले पहुंचे तो फिर मिलती है एक नए वीडियो में नए रिस्पी के साथ तब तक के लिए बाबाय टेक क्या थैंक्स पर वाच